हाई दोस्तों, असलाब अलेकुम, कैसे आप लोग, मेरा नबील है, टेबल पर इतने सारे आइफोंस रखे हुए, इसका मतलब ये है कि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टन है, आपल का वर्ल्ड वाइट डेविलबर कॉन्फरेंस, ये इवेंट का अनॉस्पेंट हो चुका और इसके बारे में अनॉस्मेंट कर दिया, इसके बारे में अनॉस्मेंट कर दिया, इन्वाइस, सेंट, अनॉस्मेंट कर दिया है, ओनलाइन उनली इवेंट रहेगा, ओफलाइन नहीं रहेगा और ये बहुत अच्छा डिसिएन लिया अपल ने, अब यहां पे सबसे बड़ी और इंपॉर्टन चीज जो आपको देखने मिलेगी वो है नए आपको आइपार ओएस, आइपार ओएस, मिल जाएगा, ओर साथी इसके वॉच ओएस भी बिल जाएगा, इसी के अदर आपल के जो दूसरे प्रोड़क्स है, उनके लिए भी नए ओएस आपको देखने मिलेंगे, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टन थे वो मैंने आपको बता कर लेते हैं, उसके बाद हम डिसकस करेंगे कि कि इन आइफून पर आपको आइपार 16 देखने मिल सकता है, कि इन पर नहीं देखने मिलेगा, इस बार जो है इस टाइप के आइकन है, और अगली बार अलट टाइप के आइकन है, आइकन के अंदर स्लाइड चेंजिस रहते है जो visually pleasing भी रहती है और easy to understand भी रहते है लोगों के लिए जो हमेशा से iPhones यूज़ करते आ रहे हैं, लेकिन यहापे आपको काफी सारे improvement देखने मिलेंगे, देखो Apple तो बहुत ही tight lift है, इसके बारे में इसके बिल्कुल भी leaks बाहर निकल के नहीं आए, लेकिन एक prediction हम ज़रूर क अपनी sleep, अपना focus, अपने notifications से manage कर सके, notifications को भी और बहतर बनाएगा manage करने के लिए और इस्तम्वाल करने के लिए ताकि आप अपना वक्त जाया ना करें, इन notifications के चलते, security और privacy आपल की number one priority रही और privacy के नए-नए features आपल और इसके अंदर add करेगा, जैसे पिछले साल जो Apple ने i आपल के तरफ से expected है, और widgets भी खास तरफ आपल का यहां पे ध्यान होगा, कि widgets को किस तरीके से इंप्रूफ किया जाया, मैं चातो और भी user friendly features, Apple यहां पे लेके आए, जैसे इस साल iOS 15 में लेका है, features बहुत सारे है, लोगों को पता नहीं होता कैसे use करना है, तो इसलिए वो बहुत सारे applications जो है, उसको download करने की भी जरूद नहीं पढ़ती third party वाले, अब यहां पे मैं आपको यह जो phones है, इनके उपर iOS 16 किसमें आपको देखने मिल सकता है, यह बताने के पहले, आप से कुछ बाते कर लेता हूँ, और आपको अपने free Apple के shares भी देता हूँ, आप यह व हम इंडिया में रहे कर Tesla की car तो ओन नहीं कर सकते, लेकिन Tesla के stock ज़रूर ओन कर सकते, I know आप लोग बोलोगे कि US stocks में invest करने पर बहुत सारे commissions और charges involved होंगे, and stocks भी expensive है, एक एक stock जो है, वो 1000 डॉलर का हो सकता है, लेकिन देखो अगर आप मेरी तरह IND money का इस्तमाल करके US stocks में invest करते हो, तो आपको पता ही होगा कि IND money के जरी से आप US stocks में fractions में भी invest कर सकते हैं, यानि कि एक stock का छोटा सा हिसा, और IND money पे कोई account opening fees भी नहीं है, zero commission है, और zero brokerage है, ताकि आप एक small amount से भी अपनी favorite US company में invest कर सको, और मैं आप सभी को IND money की साथ मिलके Apple company के 250 रुपीज के shares ज या फिर आप App Store या Play Store से देख लिए, IND money को इंस्टॉल करते है अपने phone पे, तो बस Snap App, ये जो code आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, इसका इस्तिमाल कीजिए, sign up के वक, और अपना US का stock रुपीज के shares फ्री में मिल जाएंगे, और जब आपना US का stock account first time fund करते हो, तो आपक पे तलवार लटक रही है, ये समझ लिजी आप लोग, सबसे बहुत बात के लिए दोस्तों, iPhone 13 series की तो इस पे नो डाउड अभी इस सल आया है, 5 सल के अपडेट्स आने वाले है, iPhone 12 series भी completely safe है, कोई टेंशन लेने लिए बात नहीं है, चाहे 12 हो, 12 mini हो, 12 Pro Max हो, कुछ भी हो, इसका मतब ये नहीं कि उसके अपडेट्स नहीं आएंगे, आराम से आप इसको यूज कर सकते हैं, अगले 5 साल तक इस पे भी अपडेट्स आएंगे, iPhone SE 2020 यानि कि iPhone SE 2 इस पे भी आपको अपडेट्स देखने मिलेंगे, iOS 16, iOS 17, iOS 18, कोई टेंशन नहीं पात नहीं, सेम चीज है, iPhone 11 के साथ इसमें भी A13 बायनिक चिपसेट है Apple का, तो इसमें भी आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लेना, अब आजएते दोस्तों थोड़े पुराने फोन पे जो है, iPhone XS, XS Max और iPhone XR, ये फोन अगर आपके पास है, तब भी आपको टेंशन नेने वाली कोई बात नहीं, इसमें iOS 16 के अपडेट्स आएंगे और कन्फर्म आएंगे, आप लोग बिल्कुल भी बिफिफ करोगे, अपने iPhone XR को यूज भी कर सकते है, iPhone XS को यूज कर सकते है, कहीं कुछ मिल रहा है, second hand में deal अच्छी, वो भी आप ले सकते है इन फोन के उपर, अब आजएते दोस्तो थोड़े पुराने iPhones के सेट पे, इन फोन को मैं साइड में कर देता हूँ, और इन फोन को मैं बीच में लेके आ जाता हूँ, अब दिखिए, गौर से सुनिए, सबसे पुराना फोन में, जो सबसे नया फोन है, वो है iPhone X और iPhone 8, 8 Plus, 8 Plus पीचर रगावा है, 8 मेरे हाथ में है, यहाँ पर यह है iPhone X, iPhone 8, अब यह जो फोन है दोस्तों इस पे भी आपको iOS 16 का अपडेट देखने मिलेगा, आपको यहाँ पे कोई टेंशन लेने वाल बात नहीं, यह दोनों फोन जो है 21 साल में लौंच होए थे, 2017 में, और अभी भी Apple इसको 5 साल होने के बाद भी अपडेट देने वाला है, so you can just be sure कि आपके iPhone के उपर अपडेट आएगा, अब यहाँ पे थोड़े खत्रे वाले घंटी के सेक्टर में आ जाते है, कि इन में से किस iPhone के उपर आपको iOS 16 देखने मिलेगा, कि इन पे देखने नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे दोस्तों जितना experience से हम बता सक तो iPhone 6S जो है, iOS 15 मतलब बहुत जादा अपडेट आपल ने दे दिये 6 के बाद, जबकि 6 और 6S में एक ही साल का फरक था, तो iPhone 6S और iPhone SE 1st generation, यह जो दो iPhone है दोस्तों, इनके उपर यह वाला अपडेट most probably नहीं देखने मिलेगा, तो अकर आपके पास यह फोन है, तो आप जो ह अची बात होगी, मैं तो बहुत कुछ रहूँगा, कमाल की बात होगी, इतने साल बात भी अपडेट आ रहे है, लेकिन 2014-2015 यह टाइम के जो यह iPhone है, इन पे अपडेट most probably जो है, मुझे ऐसे लगता है 99% नहीं आने वाला है, अब यहाँ पे दोस्तों रही बात iPhone 7 and 7 Plus की, अ तलवार क्यों लटक रही है, इस पे तो आना चीए, अगर 6S को Apple discontinue करता है, तो 7 पे आना चीए, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, 7 is also very old, और 7 पे भी हो सकता है, अपडेट ना आए, 50-50% चार्ज़स है, वैसे तो बता जा रहे है कि 7 पे अपडेट आ जाएगा, लेकिन ऐस सोच रहो, तो maybe you can wait one or two months, एक दो महीने रुक के आप ले सकते हो, second hand में अगर आपको वे deal मिल रही है, एक दो महीने रुक के भी आप इसके बारे में सोच सकते हो, अभी जो S model होता है, दोस्तों, यह S model के अंदर Apple generally इस टाइप के अपडेट जो है, थोड़े जादा पुश क जिसता है कि यहां पर बोरिया विस्तर इसका जो है Apple लपड़ दे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस पर अपडेट आए, आप लोग बताई यह आईफून 7 पर अपडेट आएगा या नहीं आएगा, आप जो है, जिस्ट वेट एन वाच, जून 6 का वेट कीजिए, आपको सार कि इन फोन पर अपडेट आ रहे है, कि इन फोन पर अपडेट नहीं आ रहे है, उसके अपने डिस्जिन ले सकते हैं, बेचने ही कोई जरूरत नहीं क्योंकि आने वाले कुछ सालों तक भी इन पर सारे अप्लिकेशन का सपोट रहेगा, आईफोन 6 पर भी जो iOS 12 पर अटक च रिलेटेड, मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में, और वीडियो के बीच में, आपलिकेशन के बार मताया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से या कि उसको डाउलोड इस्टोर कर लिजिए, अगर आप आप स्टोर प्लेस्टोर से डाउनलोड कर रहे भी करते है, and it is the best app to invest in US stocks from India, तो उम्मी करते हैं दोस्तों आपको ओच क्या वीडियो पसना आपका, पसना है उसको लाइक और शेर जरू कीजिए, मेरे चैनल को सब्स्क्राब कीजिए, गुद्बाई